idli dosa, khaman और उत्पम, ये सभी अगर आपकी फेवरेट रेसिपीज हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं रहता है कि आप दाल चावल को भिगोएँ और उसमें खमीर उठे, या फिर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप सूजी को दो घंटे के लिए भिगो कर रखें, जिसके कारण आप ये रेसिपी नहीं बना पाते हैं, तो आ गया है मार्केट में एक रेडीमेड घोल जिससे आप idli dosa, khaman, उत्पम सभी रेसिपीज बना सकते हो, वो भी मिनटों में। आज मैं आपको इसका पूरा प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी। Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel latest recipes at Sonam. हमने यहाँ पे लिया है वन के जी का ये रेडीमेड घोल, जिस पे लिखा हुआ है कि हम एक ही पैकेट से चार चीज़ें बना सकते हैं और बनाने की विधि भी इस पे पीछे दी हुई है। तो चलिए चलते हैं बनाने की ओर। सबसे पहले हम इस पैकेट को खोल कर सारा बैटर एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए वन के जी बैटर है और कितना अच्छा हमारा ये बैटर है। इसको हम चार जगह अलग-अलग भागों में बांट लेंगे। एक में डोसा के लिए, एक में उत्पम के लिए, एक में khaman के लिए और इडली के लिए। सबसे पहले हम बनाएंगे उत्पम। यहाँ पे मैंने दो छोटा चम्मच ले लिया है ये घोल और इसमें डाल दिया है आधा चम्मच नमक और चुटकी भर बेकिंग सोडा। इसमें मैं एक छोटा चम्मच पानी डाल दूंगी और इसको थोड़ी देर के लिए अच्छी तरह ऐसे मिक्स कर दूंगी। इसको हम अच्छी तरह फेंट देंगे जिससे कि सोडा और सॉल्ट अच्छी तरह बैटर में मिक्स हो जाए। अब हम तवे को गरम करके उस पर ऑयल से ग्रीस कर देंगे और इस तरह हम फैलाते हुए इस पर अपना बैटर डाल देंगे। इस बैटर को हम ज़्यादा पतला नहीं फैलाएंगे, थोड़ा मोटा ही रखेंगे और आप चाहें तो इसको बड़ा शेप भी दे सकते हो जिससे कि इसमें पिज्ज़ा वाला लुक आए, लेकिन मैं इसको बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रही हूँ तो मैं इसका साइज़ छोटा रखूँगी। फिर इसके ऊपर मैं प्याज से थोड़ी गार्निश कर दूंगी और थोड़े से टमाटर डाल दूंगी। साथ ही हम इस पे मोटे पीसेजों में कटा हुआ शिमला मिर्च भी डाल देंगे और इन सभी को हम अच्छी तरह से हल्के हाथों से ऐसे दबा देंगे जिससे कि ये बैटर में चिपक जाएं। जब ये एक साइड से पक जाएंगे हम इनको इस तरह से हटाते हुए दूसरी साइड से बदलते हुए सेक लेंगे। ये देखिए दो मिनट भी इन्हें बनने में नहीं लगे हैं और कितने अच्छे हमारे उत्पम बनकर तैयार हो गए। अब हम चलते हैं हमारी दूसरी रेसिपी की ओर, वो है इडली। इसके लिए सबसे पहले हम एक चम्मच ऑयल गरम करके उसमें डाल देंगे एक चम्मच राई। इसको हम डाल देंगे इडली के बैटर में, क्योंकि राई से इडली का टेस्ट बहुत बेहतर हो जाता है और इसको हम बैटर में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच सॉल्ट और अच्छी तरह घोल में मिक्स कर देंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक पैकेट इनो का और इनो को जल्दी इसमें मिक्स करने के लिए इसमें दो से तीन छोटा चम्मच हम इसमें पानी डाल देंगे। ये देखिए घोल हमारा एकदम परफेक्ट हो गया है।
अब हम इडली के कुकर में डाल देंगे एक गिलास पानी और इस तरह से जाली से कवर कर देंगे और सारे इडली के जो ये सांचा है इसमें हम ऑयल लगा देंगे, जिससे कि हमारा बैटर इसमें चिपके नहीं और इडलियाँ एकदम परफेक्ट बने। इस तरह से हम इडली के जो स्टैंड है उसमें ये सब लगा देंगे और एक एक करके सारे इडली के सांचे में हम अपना बैटर डाल देंगे। अब हम इसका ढक्कन बंद करते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको गैस पे रख देंगे और करीब पाँच से सात मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे। आप चाहें तो इस तरह की स्टिक से इसको चेक कर सकते हो या फिर अगर ऐसी स्टिक नहीं है तो आप चाकू से भी इसे चेक कर सकते हो। देखो चाकू में बिल्कुल भी बैटर नहीं चिपका है, हमारी इडलियाँ बनके तैयार हो गई हैं। इनको हम प्लेटों को अलग करते हुए थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इडलियों को सांचे में से निकालेंगे, वरना इसका थोड़ा सा बैटर इस सांचे में चिपका हुआ रह जाता है। ये देखिए, बिल्कुल ठंडा होने पे हमने इसको निकाला और इडलियाँ हमारी कितनी सॉफ्ट बनी है। देखिए, बिल्कुल उसी स्टाइल में बनी है जो हम दाल चावल से खमीर उठाकर बनाते हैं या फिर सूजी को दही में भिगोकर बनाते हैं। सेम वही इनमें खुशबू आ रही है और उसी तरह ये एकदम सॉफ्ट बनी है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी dhokla की ओर। यहाँ पे हमने ले लिया है बैटर और इसमें डाल देंगे दो चम्मच बेसन जिसको हमने पानी से घोल लिया था और दो चम्मच फ्रेश दही, आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे बेकिंग पाउडर। इसमें हम नमक नहीं डालेंगे और इसको हम एक पतला सा गोल बना देंगे। इस तरह हम इसको अच्छी तरह मैश कर देंगे। अब हम इस तरह khaman के स्टैंड में ऑयल लगा देंगे। आप चाहें तो इनको कढ़ाई में प्लेट में रख के भी बना सकते हो और हम अपना सारा बैटर इसमें डाल देंगे। इस तरह हम प्लेट को थोड़ा दबा देंगे जिससे कि बैटर अच्छी तरह प्लेट में फैल जाए और कुकर में पानी करके प्लेट से ढकते हुए हम इसमें अपनी khaman वाली प्लेट लगा देंगे। इसको भी हम इडलियों की तरह मीडियम टू हाई फ्लेम पे गैस पे कुक होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा dhokla बनता है हम इसके लिए मसाला बना लेते हैं। कढ़ाई में हम डाल देंगे एक चम्मच सरसों का तेल। गरम होने पर हम इसमें डाल देंगे राई। जैसे ही राई तड़क जाएगी इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। इसको हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे। फिर डाल देंगे करी पत्ता। करी पत्ता को भी हम तीस सेकंड के लिए पका लेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक कप पानी। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी और एक बड़े नींबू का रस।
चीनी को हम गोल में मिक्स कर देंगे और इसको ढकते हुए तेज़ गैस पे दो से तीन मिनट के लिए बॉईल आने देंगे। अब हम हमारा dhokla चेक करते हैं कि बना है या नहीं बना है। हम चाकू से इसमें डालेंगे। देखो बैटर बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। हमारा dhokla बनकर एकदम रेडी है। गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा, चाकू से चारों तरफ़ से अलग करते हुए प्लेट लगा देंगे और पीछे से khaman की प्लेट को ऐसे ठोक देंगे और इस तरह देखिए कितना अच्छा हमारा dhokla बन गया है, एकदम स्पंजी। हम इसको इस तरह के पीसेजों में कट कर लेंगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट हमारा dhokla एकदम बना है। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे जो हमने मसाला बनाया है वो। इससे dosa में एकदम खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। मीठे के लिए हमने चीनी डाली और खट्टे के लिए लेमन जूस। ये देखिए कितना जूसी टाइप का एकदम परफेक्ट dhokla बनकर तैयार है। अब हम चलते हैं अपनी लास्ट रेसिपी की ओर, वो है dosa. dosa के बैटर में हम डाल देंगे एक चम्मच बेसन, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एकदम पतला घोल बना लेंगे। जो हम बेसन के चीला वाला घोल बनाते हैं ना, सेम उसी कंसिस्टेंसी में हम ये घोल बनाकर तैयार करेंगे। तवा गर्म होने पर हम इसमें पानी के छींटे लगाएँगे और फिर इसको कपड़े से साफ़ करेंगे और अब हम इस पर डाल देंगे हमारा बैटर। यहाँ पे हम दो तरह के dosa बनाने वाले हैं, एक क्रिस्पी और एक सॉफ्ट। क्रिस्पी dosa के लिए हम तवे को गर्म करते हुए उस पर पानी डालकर उसे साफ़ करेंगे। फिर इस तरह से हम साइडों में ऑयल लगाते हुए और चम्मच से इसको हटा देंगे। आप चाहें तो आलू की स्टफिंग बनाकर इसमें बीच में रख देंगे और ऐसे फोल्ड कर देंगे। क्रिस्पी dosa को हम तवे पे पानी डाल के बनाते हैं और दूसरी साइड से नहीं सेकते हैं। अब हम बनाएँगे सॉफ्ट dosa, जिसके लिए हम तवे पे घी लगा देंगे। यहाँ हम पानी नहीं लगाएँगे, घी लगाएँगे और फिर dosa का बैटर फैला देंगे। जैसे ही एक साइड से हमारा dosa पक जाएगा, हम इस पे चारों तरफ़ घी लगा देंगे और बदलते हुए इसको हम दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। याद रहे, जब हम क्रिस्पी dosa बनाएँगे तवे पर पानी डालेंगे और उसे एक साइड से पकाएँगे, और जब हम सॉफ्ट dosa बनाएँगे इस पे हम ऑयल लगाएँगे और इसे हम दोनों साइडों से पकाएँगे। ये देखिए हमारा सॉफ्ट dosa बनकर तैयार है। है ना एकदम इजी रेसिपी। इसमें हमें ना सूजी भिगोई है ना कोई बैटर हमने फुलाया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही LatestRecipes@Sonam चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।